तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए सेकेंड सेमेस्टर के Political Science यानी कि राजनीति शास्त्र के most important question and answer के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले वो सारे के सारे रिटन बेस वाले यानी कि लिखित परीक्षा जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में होने वाली उन सभी छात्र व छात्राओं के लिए वीडियो महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो में मैंने क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए तैयार किए हैं और उसका आंसर भी तैयार किया है ताकि आप अपने एग्जाम की तैयारी धीरे धीरे कर सकें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला और प्रथम प्रश्न है कि राजनीतिक स्वतंत्रता क्या है, यानी कि राजनीति शब्द तो आपने सुना होगा जिसको इंग्लिश में पॉलिटिकल बोलते हैं, ठीक है। तो जो राजनीतिक होता है ये स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता क्या है, यानी कि राजनीतिक क्षेत्र में स्वतंत्रता क्या चीज़ होती है। जैसे कि आपके परिवार में, आपके घर में आप स्वतंत्र हैं, ठीक है, तो फिर राजनीतिक क्षेत्र में स्वतंत्र होता क्या है, तो चलिए जानते हैं। तो इसके बहुत सारे मतलब कि अलग-अलग अधिकार हैं। यहाँ पर लिखा कि राजनीतिक स्वतंत्रता से तात्पर्य नागरिकों को मिलने वाले अधिकारों से, यानी कि आप हैं, हम हैं, कोई भी इंसान है जो भी भारत देश का है, ठीक है, उसके कुछ अधिकार से हैं, वो वही होता है राजनीतिक स्वतंत्रता, ठीक है। यानी कि उसको जो अधिकार मिलने हैं, अगर उससे वो अपना कुछ भी कर रहा है तो उसको हम कहेंगे राजनीतिक स्वतंत्रता। जैसे कि मत देने का अधिकार, तो मत देने का अधिकार मतलब ये हुआ जो आप लोग वोटिंग करते हैं, वोट डालने जाने, मतदान करते हैं, ठीक है, तो उसका आप लोगों का पूरा अधिकार है, उसके लिए आप स्वतंत्र हैं। आप चाहे जिस भी पार्टी के किसी भी सदस्य को आप लोग वोट कर सकते हैं, चाहे जिस भी पार्टी को, उसके लिए आप पूरी तरह स्वतंत्र हैं। तो ये हो जाएगा राजनीतिक स्वतंत्रता। दूसरा है चुनाव में उम्मीदवार होने का अधिकार। यदि आप कोई भी इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं, जैसे कि बीडीसी का हो गया, ठीक है, और आपके ग्राम का, ग्राम प्रधान का चुनाव हो गया, या फिर आप लोग क्षेत्र पंचायत का चुनाव हो गया, नगर पंचायत का चुनाव हो गया, ठीक है, तो आप उस चुनाव को लड़ सकते हैं और अगर आपको उम्मीदवार, आपको टिकट मिलता है तो आप बेशक लड़ सकते हैं। तो इस चीज़ की स्वतंत्रता है। और अगला है कि उचित योग्यता होने पर सार्वजनिक पद प्राप्त करने का अधिकार। अगर आपके पास क्वालिटी है, योग्यता है, तो आप राजनीतिक क्षेत्र में कोई भी पद प्राप्त कर सकते हैं, जो कि सार्वजनिक होता, सब लोग जानते हैं, ठीक है। अगला है कि सरकार के कार्यों की आलोचना करने का अधिकार, यानी कि सरकार कोई कार्य कर रही है, कोई योजना लॉन्च कर रही है, या कोई भी सुविधा दे रही है, ठीक है, तो उस चीज़ की आप लोग आलोचना कर सकते हैं, बड़ाई भी कर सकते हैं। गलत कर रही है तो उसकी आप लोग गलत कमेंट भी कर सकते हैं कि इस तरह नहीं, सरकार को इस तरह करना चाहिए, या फिर कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो आप उसका बड़ाई यानी कि आलोचना भी कर सकते हैं। यानी कि आप लोगों के पास पूरे अधिकार हैं, सरकार गलत कर रही है तो गलत के बारे में बोल सकते हैं, सही कर रहे हैं तो सही के बारे में बोल सकते हैं। ये सब अधिकार होते हैं, ध्यान रखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार आ चुका, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि अराजकतावाद की दो परिभाषा बताइए। तो ये क्वेश्चन बहुत ही कम आता है, तो आप चाहें तो इसे इग्नोर भी कर सकते हैं और आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं। देखिए, एक प्रमुख कोकर विद्वान हैं, इन्होंने परिभाषा दी है कि अराजकतावाद का सिद्धांत यह है कि राजनीतिक सत्ता किसी रूप में अनावश्यक एवं अवांछनीय है। और वहीं पर दूसरे विद्वान जिनका नाम है हक्सले, इन्होंने कहा कि अराजकतावाद समाज की वह व्यवस्था है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति अपना शासक होगा। तो ये दो परिभाषा अलग-अलग विद्वानों के अनुसार दी गई, ध्यान रखना है। हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इग्नोर भी कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर है, कई बार आ चुका है। और ये आप लोग, हमें लग रहा है जब आप राजनीति यानी कि पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट नाम सुना होगा तब से ही आपकी क्लास में आ रहा है, छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं। तो इसका क्वेश्चन है ये कि क्या राजनीति विज्ञान को विज्ञान कहा जा सकता है? तो उत्तर लिखना है कि किसी भी विषय के क्रमबद्ध सुसंगठित ज्ञान को विज्ञान कहते हैं। किसी भी विषय, कोई भी सब्जेक्ट है आपका, हिंदी है, इंग्लिश है, सोशोलॉजी है, पॉलिटिकल साइंस है, ठीक है, किसी भी विषय के क्रमबद्ध, मतलब कि जैसे कि आपका पार्ट नंबर लेसन एक हो गया, दो हो गया, तीन लेसन हो गया, चार लेसन हो गया, इसी तरह क्रमबद्ध लेसन आपके चलते हैं, ठीक है। जिस भी सब्जेक्ट में क्रमबद्ध तरीके से लेसन हो, सुसंगठित मतलब कि एक आपको परस्पर एक कंप्लीट जानकारी आपको मिल रही है, उसको हम लोग क्या कहेंगे, विज्ञान कहेंगे। बस इतना समझिए, बिल्कुल सिंपल परिभाषा में, ठीक है। अगला कि राजनीतिक विज्ञान में ऐसा ही होता है, इसलिए यह एक विज्ञान है, इसके वैज्ञानिक होने के पक्ष में निम्न तर्क दिया जाता है। तो आप लोग ये तर्क पढ़ लीजिएगा, ठीक है। हालांकि इतना भी लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिलने वाले हैं। अगला प्रश्न है भैया कि राजनीति विज्ञान के अध्ययन की प्राचीन पद्धतियां बताइए, ठीक है। तो राजनीति विज्ञान के बारे में अगर आप अध्ययन करेंगे, जानकारी लेंगे, तो इसके प्राचीन मतलब कि पुराने कुछ पद्धति हैं, कुछ नियम हैं, ठीक है, उनके बारे में आपको लिखना है। तो चलिए, तो राजनीति विज्ञान के अध्ययन के इसके बारे में जानने के लिए कुछ पुराने परंपरागत पुराने पद्धति हैं, तो चलिए उनके बारे में जानते हैं। पहला है प्रयोगात्मक पद्धति, ठीक है। राजनीति विज्ञान की जानकारी लेने के लिए, अध्ययन करने के लिए जो पुरानी यानी कि प्राचीन पद्धति है वो है पहली प्रयोगात्मक पद्धति। दूसरी है तुलनात्मक, किसी चीज़ से किसी चीज़ को तुलना करना, प्रयोगात्मक मतलब एक्सपेरिमेंट करना, प्रयोग करना। ऐतिहासिक पद्धति, ओके। फिर है पर्यवेक्षणात्मक पद्धति, पांचवी है दार्शनिक पद्धति। ये सब राजनीति विज्ञान के बारे में जानकारी लेने, अध्ययन करने के पुरानी विधियां हैं, पद्धति हैं, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अगला प्रश्न है कि क्या भारतीय संघ की इकाइयाँ राज्य है? हालांकि क्वेश्चन बार बार तो रिपीट नहीं हुआ है, लेकिन कुछ बार आया है, तो जान लेते हैं इसके बारे में। तो राज्य होने के लिए चार तत्वों को होना आवश्यक है। किसी भी राज्य को होने के लिए उसमें चार चीज़ें बहुत ही ज़रूरी होती हैं। पहला भूभाग, मतलब कि ज़मीन होनी चाहिए, ठीक है, एरिया होनी चाहिए। निश्चित जनसंख्या होनी चाहिए, मतलब उसमें पॉपुलेशन इंसान रहते हों। सरकार और संप्रभुता, मतलब कि कोई ना कोई गवर्नमेंट होनी चाहिए जो प्रजा को या फिर जो भी आम जनता नागरिक है उनका मैनेजमेंट कर सके, उनकी समस्याओं को सुन सके, उनकी समस्याओं को हल करने का प्रयास कर सके, ठीक है। तो एक सरकार का होना भी आवश्यक है। तो ये और संप्रभुता का, ठीक है। तो ये चार मुख्य तत्व हैं, एलिमेंट्स हैं जो किसी भी राज्य को होने के उसमें, मतलब कि राज्य में होने के ये कुछ चार तत्व हैं जो कि होने ही होने चाहिए, ठीक है, किसी भी राज्य में। अगला पॉइंट है कि भारतीय संघ की इकाइयों के पास प्रारंभ के तीन तत्व भूभाग, जनसंख्या और सरकार हैं, लेकिन संप्रभुता नहीं है। पहले तो मतलब कि यहाँ पर मेन पॉइंट देखना है कि प्रारंभ के तीन ही तत्व थे, लेकिन एक बाद में ये ऐड किया गया है जो कि संप्रभुता है। अगर कहीं बात किया जाए तो आप लोग तीन लिखेंगे, अगर लिखा जाए कि किन्हीं चार तत्वों का नाम लिखें तो वहाँ पर संप्रभुता के बारे में भी आप लोग को उल्लेख करना है, ठीक है। और अगला पॉइंट है कि यह केंद्र सरकार के पास है, इसलिए संघ की इकाइयाँ राज्य नहीं है, वे केवल भारतीय संघ की इकाई है, ठीक है। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे सिंपल सा इस प्रश्न का। उसके बाद अगला भी क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर कई बार आ चुका है और गारंटी है कि इस बार भी आने की पूरी उम्मीद है। क्वेश्चन ये है कि लोक कल्याणकारी राज्य के तीन कार्य बताइए। मतलब लोक कल्याणकारी राज्य, कोई ऐसा कल्याणकारी राज्य है या फिर किसी भी चीज़ के लिए, हर चीज़ के लिए तत्पर रहे, किसी भी कल्याण के लिए, किसी भी इंसान के अच्छाई के लिए, कल्याण के लिए, भलाई के लिए कोई कार्य कर रहा है, तो उस राज्य के तीन कार्य बताना है। तो पहला है बाह्य आक्रमणों से देश की रक्षा करना, यानी कि जो दूसरे प्रदेश से या फिर दूसरे देश से हमारे देश पे अटैक हो रहे हैं, कोई भी समस्या आ रही है, तो उस चीज़ की रक्षा करता है। दूसरा कि आंतरिक शांति एवं व्यवस्था बनाए, मतलब कि प्रदेश के अंदर बहुत सारे वाद विवाद, ठीक है, समस्याएं, ट्रैफिक ट्रैफिक है, लड़ाई दंगा, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं, उन सभी चीज़ों को मैनेज करना, मतलब शांति बनाए रखना और किसी भी काम को व्यवस्थित रूप से करना, ये हो गया। तीसरा है कि सरकार और नागरिक के मध्य संबंध स्थापित करना, मतलब जो सरकार है और जो आम जनता पब्लिक है, नागरिक है, उनके बीच संबंध, देखिए, अगर संबंध नहीं रहेगा तो आप लोग वोट डालने जाएँगे नहीं, वोट डालने जाएँगे ही नहीं तो फिर आप लोग समझिए कि किसी भी प्रकार से आप सरकार का कोई भी आप भाई ना, जब आप वोट डालने, मान लीजिए कोई सरकार इलेक्शन मतलब इस बार मान लीजिए, समझ लीजिए एग्जाम्पल के रूप में इस बार चुनाव होने वाले हैं लोकसभा के, ठीक है, तो मान लीजिए कि कोई भी कोई भी इंसान वोट डालने ही ना जाए तो संविधान का मतलब कुछ ही रह ही नहीं जाएगा, ना तो सरकार का मतलब रह जाएगा, ठीक है। तो इसलिए ज़रूरी होता है कि सरकार और नागरिक के बीच संबंध स्थापित करना, ताकि सरकार आम जनता के काम आ सके और आम जनता वोटिंग के माध्यम से और जो उनको सुविधाएँ मिल रही हैं उसको प्रोत्साहित करके उन उसके बारे में ज, मतलब कि उसके बारे में उनको आ, अच्छे से बता सके। इस चीज़ इस चीज़ को उन दोनों के मध्य संबंध होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि सरकार है तो सरकार बहुत सारी योजनाएँ देती है और बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के लिए लाती है, ठीक है, और सुविधाएँ भी देती हैं। उसी तरह जो भी व्यक्ति है उसकी भी जिम्मेदारी बनती है कि वो अपना वोट डाले, जिसको उसको लगेगा हाँ ये उचित कार्य कर रही सरकार या फिर ये उचित निर्णय लेगी, तो उस चीज़ को सपोर्ट करे। तो इस प्रकार दोनों के मध्य संबंध बना रहेगा, जिससे जनता और प्रशासन के मध्य दूरी नहीं बढ़ेगी, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है कि बाह्य संप्रभुता क्या है। तो ध्यान सुनेंगे, जब एक राज्य दूसरे किसी राज्य के साथ संबंध स्थापित करने में स्वतंत्र होता है, मतलब कि मान लीजिए कि उत्तर प्रदेश है और मान लीजिए कि बिहार है, ठीक है, उत्तर प्रदेश है और बिहार है, ये दो ये दोनों आपस में, ये दोनों प्रदेश आपस में संबंध स्थापित करने हो, मतलब कि हर चीज़ से स्वतंत्र है कि कोई भी इंसान बिहार से उत्तर प्रदेश आ सकता है, कोई भी व्यक्ति उत्तर प्रदेश से बिहार जा सकता है, ठीक है, यानी कि दोनों में एक तरीके से भाईचारा वाला मामला हो, ठीक है, तो वहाँ पर ये चीज़ें उत्पन्न होती हैं, क्या, बाह्य संप्रभुता। तो वहीं पर आगे हम पॉइंट पढ़ रहे हैं, जब एक राज्य दूसरे राज्य की, एक मिनट, हाँ, जब एक राज्य दूसरे किसी राज्य के साथ संबंध स्थापित करने में स्वतंत्र होता है, यानी पूरी तरह स्वतंत्रता मिलती है उसको, तो उसे हम बाह्य संप्रभुता कहेंगे। संप्रभुता संपन्न राज्य की इच्छा पर निर्भर करता है कि वह जिस राज्य में कोई संधि या समझौता करे या युद्ध करे, किसी भी देश को विदेश नीति बाह्य संप्रभुता पर ही निर्भर होती है। इस प्रकार लिखेंगे बाह्य संप्रभुता के बारे में।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अध्यक्षात्मक शासन की विशेषताएं बताइए। तो कुछ अध्यक्षात्मक शासन की विशेषताएं हैं, अध्यक्षात्मक शासन या फिर गवर्नमेंट की विशेषताएं हैं। पहला है कि कार्यपालिका विभक्त नहीं होती, राज्य का अध्यक्ष ही सरकार का अध्यक्ष होता है। दूसरा है कार्यपालिका के सदस्य विधानमंडल के सदस्य नहीं होते हैं, कार्यपालिका संविधान के प्रति उत्तरदायी होता है। राष्ट्रपति की सॉरी हाँ राष्ट्रपति ही एकमात्र कार्यपालिका होता है, राष्ट्रपति विधानमंडल को भंग नहीं कर सकता। तो ये हैं अध्यक्षात्मक शासन की, यानी कि किसी भी चीज़ को कोई अध्यक्ष कर रहा है, मतलब कि किसी भी चीज़ को जानकारी ले रहा है, उसको मैनेज कर रहा है, तो उसकी क्या विशेषताएं होनी चाहिए, तो ये है। ठीक है, किसी भी पार्टी में या फिर किसी भी क्षेत्र में कोई ना कोई अध्यक्ष होता है, ठीक है, और कोई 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 ना कोई उसका मैनेजर होता है, ठीक है। इसी तरह हर प्रकार के पोस्ट होते हैं, उसी तरह गवर्नमेंट में जो शासन होता है इसमें भी कुछ सिस्टम होता है, उसके अनुसार जो अध्यक्ष होता है उसकी क्या क्या विशेष, अध्यक्ष वाले शासन मतलब कि जिसको अध्यक्ष बनाया जाता है उसकी कुछ विशेषताएं होती हैं गवर्नमेंट की, उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है, तो ये ध्यान रखना है। अगला है कि भारत में केंद्र और राज्य के मध्य शक्तियों का विभाजन किस प्रकार किया जाता है। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, मेरी जानकारी के अनुसार आज तक ये प्रश्न छूटा ही नहीं, हमेशा पूछा ही जाता है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि भारत में केंद्र और राज्य के मध्य शक्तियों का विभाजन किया जाता है। संविधान में थ्री सूची, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का उल्लेख है, जिसमें कहा गया है कि संघ सूची के विषयों पर केंद्र, राज्य सूची के विषयों पर राज्य सरकारें और समवर्ती सूची के विषय पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बनाएंगे। यदि दोनों के मध्य कोई विवाद होता है तो उस पर केंद्र द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। अवशिष्ट शक्तियां जिसका संविधान में उल्लेख नहीं है उस पर केंद्र को कानून बनाने का अधिकार दिया गया है। इस प्रश्न का तात्पर्य ये निकलता है कि जो प्रदेश होता है उसके कुछ अपने अलग शक्तियाँ, कुछ अपने अलग पावर होते हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में समझते हैं कि अगर आप जिस प्रदेश में रह रहे हैं, ठीक है, उसकी मुख्य जिम्मेदारी जो होती है वो आपके किसकी होती है, मुख्यमंत्री की होती है। ठीक है, फिर उसके बाद आपका जो केंद्र में सरकार है, यानी कि प्रधानमंत्री, एग्जाम्पल के रूप में समझ सकते हैं, प्रधानमंत्री की होती है। तो वही वहीं पर यही मतलब कि यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि जो किसी भी प्रदेश या किसी भी राज्य का कोई भी सरकार होती है या फिर मंत्री होता है तो उसकी कुछ अलग शक्तियाँ होती हैं। यानी कि राज्य जो होता है, राज्य के कुछ पास पावर है, उनकी अलग पावर है, ठीक है, अलग उनके पास क्वालिटियाँ हैं, अलग अलग सिस्टम है, जिनको जो केंद्र सरकार है वो भंग नहीं कर सकती, ना तो इग्नोर कर सकती है या फिर उनके पावर पर कोई गलत इम्पैक्ट डाल सकती है। और कुछ जो हमारे केंद्र सरकार होती है उसके पास कुछ अलग शक्तियाँ होती हैं, ठीक है, जिनको राज्य सरकार उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता, ठीक है। तो इस प्रकार जैसे कि आपके घर में आपके पिताजी के कुछ अलग अधिकार होंगे और आपके कुछ अलग अधिकार होंगे, ठीक है, या फिर आपके जो पिता हैं उनके पास कुछ और पावर होंगे और आपके पास जो है वो कुछ और पावर होंगे, ठीक है। तो इसी तरह ये भी प्रश्न भी है कि राज्य के पास कुछ अलग शक्तियाँ होती हैं और केंद्र के पास कुछ अलग शक्तियाँ होती हैं। इस बात को ध्यान रखेंगे बस। अगला पॉइंट है कि भारत में धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लेख कीजिए। तो उत्तर लिखना है कि भारतीय संविधान के तीसरे भाग में अनुच्छेद 25 से 28 तक नागरिकों को धार्मिक स्वतंत्रता दी गई है। कोई भी नागरिक अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को स्वीकार कर सकता है या किसी भी धर्म का परित्याग कर सकता है। भारत सरकार सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करेगी, किसी भी धर्म के साथ दुर्व्यवहार नहीं होने दिया जाएगा। जो हमारा देश का संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, इसमें सभी संविधान, सभी जो हमारे धर्म हैं उनको बराबर, मतलब कि बराबर उनके लिए जो होती नहीं है कि सुविधाएँ दी गई हैं, बराबर स्वतंत्रता की, मतलब कि बराबर स्वतंत्रता दी गई है। ये नहीं कि किसी भी धर्म को गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है, किसी धर्म को नहीं सपोर्ट कर रही है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सभी धर्मों को इक्वल बराबर माना गया, किसी के साथ दुर्व्यवहार वाली मामला नहीं किया गया है। इसलिए इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि भारत में धार्मिक स्वतंत्रता का कि कोई भी व्यक्ति है, कोई भी इंसान है, कोई भी नागरिक है, वो किसी मान लीजिए हिंदू धर्म का है मान लीजिए, तो वो मुस्लिम धर्म में आना चाह रहा है तो बेशक स्वतंत्र है, वो आ सकता है। कोई भी इंसान मुस्लिम धर्म का है, वो हिंदू धर्म ग्रहण करना चाह रहा है, फिर एक्सेप्ट करना चाह रहा है, तो बेशक आसानी से कर सकता है। इसकी स्वतंत्रता संविधान खुद देता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है, जो कि संविधान में अंकित भी है 25 एंड 28 में अनुच्छेद, ध्यान रखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है। अगला प्रश्न है कि सामाजिक संविदा के साथ किसका नाम जुड़ा है। हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। राज्य की उत्पत्ति के संबंध में सामाजिक संविदा संबंधी विचारकों का कहना है कि राज्य एक समझौते के द्वारा अस्तित्व में आया है। सामाजिक समझौते के साथ तीन विचार को हॉब्स, लॉक और रूसो के साथ जोड़ा गया है।
हॉब्स, लॉक, रूसो एक प्रमुख समाजशास्त्री, राजनीतिज्ञ, विद्वान हैं, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि संप्रभुता किसका आवश्यक तत्व है? तो संप्रभुता जो है राज्य का एक आवश्यक तत्व है जिसके बिना राज्य की कल्पना नहीं की जा सकती है। राज्य के चार तत्व हैं जो कि मैंने ऊपर को आपको ऊपर बताया था, वही है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन आंसर हम कवर करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें हैं जो कि मैंने बताए। इसी तरह धीरे धीरे हम आपके एग्जाम की तैयारी कराते रहेंगे। बस आप डेली क्लासेस ज्वाइन करते रहिए ताकि आपके एग्जाम में आपको हेल्प मिल सके। बाकी कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिए, और ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। जय हिंद।